सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। भारत और श्रीलंका के बीच दिल्ली के फिरोजशाह कोटला मैदान पर खेले जा रहे तीसरे टेस्ट के पहले दिन टीम इंडिया ने दिन का खेल खत्म होने तक चार विकेट खोकर तीन सौ इकहत्तर रन बना लिए हैं। भारत की तरफ से विराट कोहली नाबाद एक सौ छप्पन रन और मुरली विजय एक सौ पचपन रन ने धमाकेदार पारियां खेलते हुए भारतीय टीम को एक मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया है। विराट का यह लगातार तीसरा और बीसवां टेस्ट शतक है। वहीं विजय का यह लगातार दूसरा और ग्यारहवां टेस्ट शतक है। शिखर को off-spinner Dilleruwan Pereira ने Suranga Lakmal के हाथों कैच कराया, जबकि Pujara को Lahiru Gamage ने Sdira Smrvikrama के हाथों कैच कराया। शिखर ने 35 गेंदों में चार चौके और Pujara ने उनतालीस गेंदों में चार चौके लगाए। विराट ने टॉस जीता कर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। भारत ने अपनी टीम में दो परिवर्तन करते हुए ओपनर लोकेश राहुल और तेज गेंदबाज उमेश यादव की जगह शिखर धवन और मोहम्मद शमी को शामिल किया। श्रीलंका टीम ने भी तीन परिवर्तन किए और दासुन शनाका, लाहिरू तिरिमाने और रंगना हेरात की जगह धनंजय डी सिल्वा, रोशन सिल्वा और लक्षण संदकन को अंतिम एकादश में शामिल किया। हेरात चोट के कारण पहले ही इस टेस्ट से बाहर हो गए थे। इससे पहले भारतीय कप्तान विराट ने यहां फिरोजशाह कोटला मैदान में श्रीलंका के खिलाफ तीसरे और अंतिम क्रिकेट टेस्ट के पहले दिन अपना 25वां रन पूरा करने के साथ ही तिरसठ मैचों में 5000 रन पूरे कर लिए। वह सबसे तेज 5000 रन पूरे करने वाले चौथे भारतीय बल्लेबाज बने हैं। महान ओपनर सुनील गावस्कर ने 5000 रन पूरे करने के लिए पचानवे पारियां, वीरेंद्र सहवाग ने निन्यानवे पारियां और सचिन तेंदुलकर ने एक सौ तीन पारियां खेली थी, जबकि विराट एक सौ पाँच पारियों में इस मुकाम पर पहुंचे हैं। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।